चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, एक बार कमेंट बॉक्स पे लिखना ऑडिबल हूं मैं आप सभी को। और फिर स्टार्ट करते हैं अपने सात बजे के इस Live Test को, और इसके बाद ही जस्ट आपका एट पी एम पे होगा थ्योरी का session. ठीक है, थ्योरी इस बार भी जो है अभी हम ज्योग्राफी स्टार्ट किया था मैंने, इंडियन ज्योग्राफी, तो उसी का सेकंड पार्ट मैं आज आपको एट पी एम पे कराऊंगा। कंप्लीट थ्योरी होगी जो आपको मैं एट पी एम पे प्रोवाइड कराता हूँ। ठीक है, तो ये मिल जाएगा आपको एट पी एम का थ्योरी का session आज होना है। ठीक है, बाकी सारी क्लासेस होंगी। चलिए एक बार शेयर करिएगा सारे के सारे session को। देखो ये टेस्ट पता है किस लिए ज़रूरी है, क्योंकि सी एच एस एल का एग्जाम कईयों का है, उसके अलावा और भी बहुत सारे एग्जाम आपके चल रहे हैं, C B D to and all, तो प्रैक्टिस ज़रूरी है, बिना प्रैक्टिस के काम नहीं बनेगा। ठीक है, एक बार शेयर करना। फिर जो भी बच्चा है मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, सो that कि मैं आपको थ्योरी भी कवर करवा सकूँ। सेवन पी एम पे हर दिन क्लास होती है, ये Live Test आपका हमेशा अवेलेबल होता है। SSC Combat का हिस्सा बनिए जो कि कल होने वाला है, मेरा कोड यूज करके एनरोल कर लेना। अनअकैडमी जो प्राइस हाइक होंगे ना उससे पहले LIVEAMAN कोड यूज करो, ट्वेंटी परसेंट हाइक होगा एक तारीख से। अनअकैडमी आस्क डाउट जैसे फीचर्स, आपके सेक्शन वाइज टेस्ट और एक प्रॉपर कोर्स आप ले सकते हैं। जैसे ये नया बैच है सफलता बैच, इसको आइकॉनिक Subscription में आप लीजिए, आइकॉनिक Subscription में फायदा होगा। जैसे आपने गोल सिलेक्ट किया एसएससी, एसएससी गोल में आपको LIVEAMAN कोड इधर फीड करना है जिससे आपकी फीस कम हो, डिस्काउंट मिले। बाकी वर्ल्ड अफेयर का video and report and win जैसे ऑप्शन जो है ना, आपके जो रेज हैंड जैसे ऑप्शन है, आपके टेस्ट सीरीज जैसे ऑप्शन हो गया, और आपकी फ्री क्लासेस जो मैं एट पी एम पे कराता हूँ वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मैं इधर टेस्ट लेने के बाद आपको जो है थ्योरी प्रोवाइड करा रहा हूँ, उसका लेवल आपको अपने आप पता चल जाएगा। आज एट पी एम पे ज़रूर जुड़ जाना, टेलीग्राम चैनल पे लिंक आ जाएगा, अमन सर wifistudy. चलिए स्टार्ट करें, पूरे तीन सेट करेंगे। एक प्रॉपर क्लास है सात से आठ एक प्रॉपर क्लास है, उसके बाद आठ से नौ एक प्रॉपर क्लास है, है ना। तीन टारगेट देता हूं क्योंकि टाइम पे क्लास स्टार्ट हो चुकी है, तो तीन टारगेट बनते हैं, एक बीस, फिर बाईस और फिर तेईस, है ना। लेट्स बीस, बाईस और पच्चीस, सॉरी। स्टार्ट करें, एक बारी कमेंट बॉक्स पे यस लिखिएगा। पहले टारगेट को कौन क्रॉस कर सकता है बीस प्लस का, और मैं कह रहा हूं थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चन है उस हिसाब से बीस प्लस दिया है। ठीक है, बताइए कौन क्रॉस कर सकता है आप में से बीस प्लस का टारगेट। बेटा शेयर करना एक बार सारे के सारे, एक बार कमेंट बॉक्स पे लिख दो, यस लिख दो जो जो क्रॉस करने वाला है, क्योंकि रोज का ही टारगेट है। मैं जितनी प्रैक्टिस कराऊं उतनी कम है आपके एग्जाम के लिए, लेकिन कोशिश पूरी है कि सात बजे आपको हर दिन बेहतर से बेहतर टेस्ट मिले। जो बेहतर टेस्ट होगा वो आपको सात बजे ही wifistudy पे अवेलेबल होगा हर दिन, चाहे वो संडे हो। कल भी आपका session लगा हुआ है। चलिए स्टार्ट कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन, लाल बहादुर शास्त्री जी को किस नाम से जाना जाता था? पहला क्वेश्चन आसान हो गया, यानी कि आप फ्री के नंबर ले रहे हो इस क्वेश्चन में। बताओ आंसर क्या है पहले क्वेश्चन का। लाल बहादुर शास्त्री जी को किस नाम से जाना जाता था? जल्दी से बताइएगा आंसर क्या है।
ठीक है, जोश होना चाहिए बढ़िया एकदम, है ना। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पहले क्वेश्चन का अभी भारद्वाज का आंसर आ गया, मैन ऑफ पीस। दूसरा क्वेश्चन, मैं स्पीड बढ़ा दूंगा आपकी, अब टेस्ट में आपको स्पीड भी बढ़ानी है। देखिए जो हमारे भारत में पहला एस एल वी थ्री जो है इसका फ्लाइट टेस्ट हुआ था, ये कौन सी तारीख में हुआ था? पहला क्वेश्चन आसान आया, बच्चे खुश, और दूसरा क्वेश्चन इतना डिफिकल्ट आया, ये लिटरली बहुत डिफिकल्ट है। बेसिकली ऐसे क्वेश्चन पेपर में छूटते हैं, अटेम्प्ट करोगे बिना सोचे समझे तो नेगेटिव मार्किंग में नेगेटिव मार्किंग में जाओगे, शायद भी वाला काम जो है खराब होगा। रोशन तिवारी, ठीक है। चलो तो आंसर इस क्वेश्चन का ए है, इकतीस मई 1981 इसका आंसर है। ये रिस्की क्वेश्चन होते हैं, इनका ध्यान रखा करो, नहीं आते तो छोड़िया करो, ठीक है। पेपर देने का मतलब आपको सीखना है कैसे अटेम्प्ट करना है। चलिए बताइए, 2006 वर्ल्ड कप फुटबॉल टूर्नामेंट जो हुआ था वो कौन सी जगह पे होता है? ज्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। बताइए 2006 का वर्ल्ड कप फुटबॉल टूर्नामेंट कौन सी जगह पे हुआ था? France, China, Germany, Brazil. ये टूर्नामेंट भी चार चार साल के गैप में होते हैं, तो फेमस वन अगर कोई होगा तो जरूर क्वेश्चन में आएगा। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? If you know, if you don't know skip. Answer है जर्मनी इस क्वेश्चन का आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, चौथा क्वेश्चन, आयरन को गैल्वेनाइज करने के लिए कौन सा मेटल? ये आसान है, है ना, ऐसा ही है पैटर्न समझो आप। एक क्वेश्चन आसान, दो क्वेश्चन मुश्किल, तीसरा चौथा क्वेश्चन अब आपका आसान हो गया, ये बहुत ही आसान है। ऐसे नम, ऐसे क्वेश्चन में नंबर खींचने हैं पेपर में, ये नहीं घबराना कि भैया आपको दो से पांच क्वेश्चन मुश्किल मिल गया, आपको ये देखना है कि जो आसान मिला है वो हमेशा सही होना चाहिए, वो एक्यूरेसी होनी चाहिए उसकी, कि मतलब आप सत्रह प्लस तो आप ऐसे ही चले जाओगे, बहुत डिफिकल्ट को छोड़ भी दोगे ना, सत्रह प्लस आराम से चले जाओगे, एक अच्छा स्कोर माना जाता है जीएस में। ट्वेंटी प्लस भी चले जाओ तो बेहतर है, समझ रहे हो। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जिंक इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए आंसर, सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन कहाँ पे लोकेटेड है? आसान क्वेश्चन, नंबर खींचिए। मैं आपको आज वो क्वेश्चन बता रहा हूं जिसमें आपको नंबर खींचने हैं, और वैसे ही क्वेश्चन पेपर में भी सत्रह के आसपास या मिलेंगे, उसमें आपको एक्यूरेसी का ध्यान रखना है, एक्यूरेसी होनी चाहिए इस क्वेश्चन में। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन में, सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन कौन सा है? कल भी मैंने कराया था ऐसा क्वेश्चन, कल मैंने इसकी लोकेशन पूछी थी। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का आंसर है श्री हरिकोटा, आंध्र प्रदेश। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, India's first Technicolor film. Number खींचने की कोशिश करो क्योंकि ये क्वेश्चन भी मुश्किल है, लेकिन हाँ इसको सोल्व किया जा सकता है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर है, बताइए टेक्निकलर फिल्म 1950 में जो प्रोड्यूस की गई थी वो कौन सी थी? अटेम्प्ट कर सकते हो आप इस क्वेश्चन को, छोड़ोगे नहीं इस क्वेश्चन को आप। बताइए अटेम्प्ट क्या रही है इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
आज जो आठ बजे थ्योरी है उसमें मैं आपको पूरा पेनिनसुलर इंडिया कराऊंगा। लंबा चैप्टर है ज्योग्राफी का और पेनिनसुलर इंडिया से क्वेश्चन बनता ही बनता है, प्रायद्वीपीय भारत से। ज्योग्राफी की आज थ्योरी में 8 पीएम पे पूरा पेनिनसुलर इंडिया मैं कवर कराऊंगा। आज मजा आ जाएगा, आज की क्लास देख लेना, you will get to know कि यार पेनिनसुलर इंडिया में इतना कुछ है जो हमें सीखना था। चलिए आंसर है इस क्वेश्चन का, झांसी की रानी सौरभ मोदी के द्वारा ये जो है प्रोड्यूस की गई थी। बताइए लासा एयरपोर्ट तिब्बत में है, वर्ल्ड लार्जेस्ट क्या है, या फिर वर्ल्ड हाईएस्ट है, लोएस्ट है, बिजिएस्ट है? कॉमन है, एक्यूरेसी आनी चाहिए, स्कोर निकल सकता है इसमें। ये नंबर फ्री का है, ये फ्री का नंबर है। अपना आप इस चीज का भी अंदाजा देखना कि जैसे आपने 25 क्वेश्चन अटेम्प्ट करे तो 25 में से क्या 17 क्वेश्चन ऐसे थे जिसकी एक्यूरेसी मेरे को पूरी थी, है ना। अगर 17 क्वेश्चन भी ऐसे हैं जिसकी एक्यूरेसी आपकी पूरी है तो आप उसके बाद सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा तीन क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें जो डिफिकल्ट हैं, उससे ज़्यादा नहीं। ज़्यादा कर दोगे तो नेगेटिव में चले जाओगे, 17 का 15 हो जाएगा, समझ रहे हो। तो तीन क्वेश्चन एटलीस्ट अटेम्प्ट करना, तीन से चार क्वेश्चन, जिससे आप ऑटोमेटिकली 18-19 पे पहुंचो, ठीक है। ये तरीका होता है अटेम्प्ट करने का पेपर को। आंसर है इस क्वेश्चन का it's a highest airport. आसान है क्वेश्चन। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ब्लैक फ्लैग क्या सिग्निफाई करता है, बहुत ही इजी क्वेश्चन, नंबर खींचने वाला क्वेश्चन है। चलिए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। तरीका सीखो टेस्ट अटेम्प्ट करने का, जितना स्कोर इंक्रीज करना है ना उसके तरीके होते हैं। ऐसे नहीं कि बस जय माता दी ए जय माता दी बी करके 25 के 25 अटेम्प्ट करें यार, उसके बाद कहा यार सब नाश हो गया, बेकार हो गया काम पूरा, इतना करा कराया बेकार हुआ। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है इस क्वेश्चन का प्रोटेस्ट। बताइए बताइए भाषा शास्त्र जो है क्या है, बहुत ही इजी बात होगी ये तो, क्लियर हिंदी में भी दिख रहा है, ठीक है, फिलोलॉजी हिंदी में भी दिख रहा है, हंड्रेड परसेंट आंसर आना चाहिए। तो बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। फ्री का नंबर, फ्री का नंबर है ये इसमें। सर आठ बजे वाली क्लास कहाँ? आप बस, मैं आपको हमेशा एक चीज़ की सलाह देता हूँ, मेरा टेलीग्राम चैनल हर बच्चे ने ज्वाइन किया होना चाहिए, क्योंकि आठ बजे का सेशन नहीं लिया तो मुझसे नहीं पढ़े, सिंपल सी बात। आप मुझसे पढ़ते ही नहीं है अगर आप आठ बजे का सेशन नहीं लेते। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, नाम से ही पता चला, भाषा शास्त्र लैंग्वेज फ्री का क्वेश्चन, एक नंबर और आ गया, ठीक है। कभी ना पेपर में आप कुछ मुश्किल क्वेश्चन देके घबराए ना, हर बच्चा सत्रह प्लस ला सकता है अगर वो शांति से एक्यूरेसी पे फोकस करे उन क्वेश्चन में जो आसान है, नहीं तो क्वेश्चन वो भी गलत होते हैं। जैसे मदर टेरेसा जी को इसके अवार्ड 1962 में मिला, अब इनको किस फील्ड में मिला हो सकता है, थोड़ा सोचोगे तो अपने आप ये क्वेश्चन का आंसर है अपने पास। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। और ये सेम पॉलिसी, ये सेम तरीका आप हर सब्जेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, और नंबर 80 प्लस पहुंचा सकते हैं आराम से। 10 का आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, बिल्कुल बहुत बेसिक सी बात है, इंटरनेशनल अंडरस्टैंडिंग, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इधर आप पब्लिक वो नहीं लगाएंगे, ठीक है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, अमन सर wifistudy, डी है इसका आंसर, ठीक है, बी नहीं है इसका answer. Aman sir wifistudy, इसे ज्वाइन कर लेना, इसी में आपको एट पी एम का session मिलेगा। चलिए ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, बताइए टू सेट ऑफ विकेट कितना, मतलब अगर क्रिकेट की अगर बात करें जाए तो जो क्रिकेट की फील्ड में जो यार्ड होते हैं वो कितने होते हैं, बताइए कितना डिस्टेंस होता है दो विकेट्स के बीच में। इजी, बहुत ही ज़्यादा इजी क्वेश्चन, बचपन वाला सवाल है ये तो, ये तो फ्री के नंबर हो गए, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, चौबीस और बाईस, क्या आंसर है? चलो सारे सही बता रहे हो ऑलमोस्ट, क्योंकि ये बहुत ही आसान क्वेश्चन था। बाईस इसका आंसर, बताइए इस क्वेश्चन का answer. Jesus Christ was crucified in which of the following year? ये कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है, इतना तो आप सभी को पता होना चाहिए, एक बहुत बड़ी बात मानी जाती है, ठीक है, जीसस क्राइस्ट का जो क्रूसिफाइड किया गया था, ठीक है, बहुत कॉमन है ये बात। भाई अटेम्प्ट करो और मौका मत छोड़ना। थ्योरी का ऐसा पूरा सीरीज, अब जैसे आज सैटरडे है ना, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday तक लगातार ज्योग्राफी चलेगी। ज्योग्राफी मैं एक दो तीन चार पाँच छः दिन में ही खत्म कराऊंगा। आज आठ बजे स्टार्ट कर दोगे तो ज्योग्राफी छः दिन में पूरी खत्म है, ठीक है, पूरी थ्योरी, क्वेश्चन नहीं थ्योरी होगी पूरी फुल मैप मैप के साथ। आंसर है बीस एडी। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इसमें ना यार थोड़ा सा जो है मेरे को डाउट सा लग रहा है, इसको मैं होल्ड करता हूं, मुझे फोर बी सी लग रहा है। चलिए करते हैं इसको क्वेश्चन को। तेरहवां क्वेश्चन देखिएगा, लाइट ईयर रिलेटेड है किससे, जल्दी से बताइएगा, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, लाइट ईयर किससे रिलेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। इस क्वेश्चन को, पिछले वाले क्वेश्चन को होल्ड पे रखना, किसी एक क्लास में या फिर अनअकैडमी की क्लास में मैं करा दूंगा, ठीक है, क्योंकि इसका ऑप्शन गलत दे रखा है इसमें, ठीक है। लाइट ईयर किससे रिलेटेड है, डिस्टेंस से ही रिलेटेड है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, डिस्टेंस से आसान क्वेश्चन हुआ। Study of life in outer space, देखो जैसे ये क्वेश्चन है ना, सत्रह प्लस हर बच्चे के आने चाहिए, सत्रह प्लस हर बच्चे के आने चाहिए, कुछ बच्चे बीस प्लस भी लेके आए, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन है, अब जैसे ये कितना ही मुश्किल है, कितना आसान सा सस्ता सवाल है यार, ठीक है। Light study of life in the outer space is called as exobiology, answer क्या दे रखा है ऑप्शन में, चलिए तो आंसर इस क्वेश्चन का एक्सोबायोलॉजी है। पंद्रहवां question, rare earth factory situated है कहां पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
बताइए आंसर है बेटा, पार्टिसिपेट करो पूरा, और जो बच्चे इधर पार्टिसिपेट करते हैं वो थ्योरी करे बिना मत रहना, छह दिन में ज्योग्राफी कवर करा दूंगा, ठीक है, बेस्ट कंटेंट के साथ। मेरा फोकस इस समय जो आठ बजे का सेशन है उसके कंटेंट पे बहुत ज़्यादा है, जो मैं आपको उस, उसमें पढ़ा रहा हूँ ऑर्गेनिक कंटेंट है, काम का है, एनसीईआरटी का पूरा कवरेज है ज्योग्राफी का, ठीक है, देख लेना आज आठ बजे। चलिए आंसर है इस क्वेश्चन का अलुवा केरला। क्वेश्चन गलत हो गया कईयों का, ये मुझे लगा था कि गलत करेंगे। School of aviation medicine air force से संबंधित कहां पे है? मुश्किल, छोड़ने वाला क्वेश्चन है वैसे, ये छोड़ने वाला क्वेश्चन है। देखो मैं आपको सलाह देता हूं कि भाई ऐसे क्वेश्चन छोड़ दो इफ यू डोंट नो, ठीक है, प्रैक्टिस करते समय। हालांकि मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूं तो डेफिनेटली आपको अभी ये क्वेश्चन आता है, है ना, कहीं ना कहीं पेपर में मिलेगा, आपको आता ही होगा बेंगलोर इसका आंसर। लेकिन अगर आपको पेपर में डायरेक्ट ऐसा क्वेश्चन मिल जाए और आपने ना पढ़ा हो तो स्किप करने वाला ही क्वेश्चन था। फुल फ्लैज कॉमनवेल्थ पहली बार ऑर्गेनाइज किए गए थे कहां पे, जल्दी से बताइए, आ सकता है ये क्वेश्चन करना है, हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट है, बताइए, हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट है इसका, जल्दी से बताइएगा। अंकित साहू, आप ज्योग्राफी की क्लास में आओ और उसी क्लास में कंटिन्यू करेंगे, एट पी एम हमेशा थ्योरी, और उसी में कंटिन्यू करेंगे आपकी हिस्ट्री की क्लासेस को भी, ठीक है। ज्योग्राफी खत्म करते हैं, आज स्टार्ट करेंगे, छः दिन में खत्म हो जाएगी, अच्छे से स्टार्ट करेंगे आज ही, ठीक है। आप बेस से स्टार्ट कर सकते हो आज। चलिए, तो आंसर है हैमिल्टन कनाडा। इसका क्वेश्चन मैंने कल भी पूछा था, कल मैंने इस तरीके से पूछा था कि भैया सबसे पहले कॉमनवेल्थ गेम्स कहाँ पे हुए थे, ठीक है। चलिए बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। दत्तू निगम लिमिटेड जो है मिधानी के नाम से ये कब एस्टेब्लिश हुआ? स्किप करने वाला क्वेश्चन, स्किप करने वाला क्वेश्चन है, इधर स्किप करने वाला क्वेश्चन नहीं है पेपर में, अगर आपने पहले कहीं नहीं पढ़ा तो, अभी तो अब आपने पढ़ लिया, मैं आपको बस ये बता रहा हूं कि आपको कैसे क्वेश्चन पे नेगेटिव मार्किंग नहीं लेनी है, ठीक है। तुक्के होते हैं ये, बस तुक्के लगाओगे दिक्कत हो जाएगी बाद में, ठीक है। नाइनटीन सेवेंटी थ्री इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिएगा, उन्नीसवां question, first human heart transplant, very easy question, hundred percent attempt चाहिए मुझे इसमें, बताइए हंड्रेड परसेंट सभी का अटेम्प्ट, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, उन्नीसवें क्वेश्चन का। हार्डली कितने क्वेश्चन आए, तीन से चार क्वेश्चन आए, तीन क्वेश्चन आए जिसको मैंने कहा कि आप स्किप कर सकते हैं, तो वो ऐसा पेपर में रियलिटी में होता है, ठीक है। तो और वो कोई डरने वाली बात नहीं है, सब कोई स्किप करेगा और जो करेगा तो गलती से जो है सही हो सकता है रेयर केस में। चलिए ये करना था नाइनटीन सिक्सटी सेवन, ये इंपॉर्टेंट था, ये इजी था, ये अटेम्प्ट करना था। अगर आप ये क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट कर रहे तो आप जो है एग्जाम में तो नहीं हो, बाहर हो, ठीक है, सिंपल सी बात। नाइनटीन सिक्सटी सेवन। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, महाबलेश्वरम लोकेटेड है कहां पे?
बताइए महाबलेश्वरम कहाँ पे लोकेटेड है? अटेम्प्ट क्वेश्चन, इजी क्वेश्चन, करना ही करना है, गलत करोगे तो बाहर हो एग्जाम से। कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं सर ये कोई बात नहीं होती। <laughs> भाई मैं आपको एक्सपीरियंस बताता हूँ हर चीज़ का, ये कोई बात नहीं होती, यही बात होती है। एग्जाम में बैठोगे ना, एक्सपीरियंस करोगे, समझ आएगा कि यही बात होती है कि कैसे पेपर अटेम्प्ट करना है। बात तो सारी यही है कि एग्जाम में पेपर अटेम्प्ट करना नहीं आता, ठीक है, नॉलेज के साथ। महाराष्ट्र इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, नॉलेज है, पेपर नहीं अटेम्प्ट करना था। इंडिया का first atomic reactor, 100% attempt question है ये। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, 100% अटेम्प्ट क्वेश्चन है, नहीं करोगे तो बाहर हो एग्जाम से, सिंपल सा समझो। मुश्किल चीज में कंपीट कर नहीं सकते, आसान चीज तुम छोड़ के आ रहे हो या गलत करके आ रहे हो तो कहां से पेपर में टिकोगे, मुझे ये बताओ। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, 21वें क्वेश्चन का आंसर अप्सरा है। बहुत ही आसान क्वेश्चन था, आना चाहिए था। बताइए कोरल रीफ इंडिया में कहां पे पाया जाता है? 100% अटेम्प्ट क्वेश्चन, छोड़ नहीं सकते आप इस क्वेश्चन को अगर आपको 17 प्लस लाने हैं। कोरल रीफ इंडिया में कहां पे पाए जाते हैं? अभी दूसरा सेट कराऊंगा मैं, उसमें आपको और बताऊंगा कि कैसे क्वेश्चन स्किप करने वाले होते हैं। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, रामेश्वरम या फिर कौन सा आंसर होगा इसमें से? चलिए तो आंसर है रामेश्वरम। तेईसवां question, regular meeting of trusteeship council UNO. ये कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं है कि अटेम्प्ट नहीं कर सकते, बहुत बच्चे इसे अटेम्प्ट करेंगे कि ट्रस्टीशिप काउंसिल यूएनओ का जो मीटिंग होता है वो रेगुलरली कितने समय में होता है। कुछ बच्चे इसे अटेम्प्ट करेंगे, वो बच्चे होंगे जो 20 प्लस ला रहे हैं, ये वो बच्चे होंगे जो 20 प्लस ला रहे हैं आराम से, वो इसे अटेम्प्ट करेंगे। ठीक है, आप कर सकते हैं अगर आपको आता है। ठीक है, चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर ट्वाइस अ ईयर इसका आंसर है। बहुत बच्चों ने गलत कर दिया, देख रहे हो कईयों कितनों की नेगेटिव मार्किंग हुई है इसमें। मैं बता रहा हूं इस क्लास में बैठ आए हुए 80% बच्चों की नेगेटिव मार्किंग हुई है इस क्वेश्चन में। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप 20 प्लस वाले हो या 17 प्लस वाले हो, आपको देखना है खुद कैसा स्कोर कर रहे हो। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए film and TV institute, 100% attempt question नहीं करोगे तो पेपर से बाहर हो, सिंपल सी बात। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, बुरा मत मानेगा हमारी बात का, ठीक है, क्योंकि अगर जैसे अभी आप 8 पीएम की क्लास में आएंगे थोड़ा ज़्यादा बुरा मनवा देंगे, ठीक है, और ज़्यादा बुरा लगेगा, लेकिन हम सच्चाई बताएंगे, थ्योरी पढ़नी है आपको। अगर आपने 8 पीएम की क्लास नहीं पढ़ी, आप बेकार है आपका पढ़ना, सिंपल सी बात है, क्योंकि आप थ्योरी पढ़ के नहीं जा रहे, बेस आता नहीं है, कुछ होने वाला है नहीं पेपर में। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, पुणे महाराष्ट्र इसका आंसर है। 25वां क्वेश्चन।
2002 का कॉमनवेल्थ गेम कहां पे हुआ था? डिफिकल्ट है, अटेम्प्ट करने की कोशिश कर सकते हो। डिफिकल्ट है, अटेम्प्ट करने की कोशिश कर सकते हो। मैं आपको सात बजे जो करा रहा हूं ना, ये सिखाने से भी बहुत ज्यादा जरूरी चीज है कि आपने क्या करना है पेपर में। इसलिए आप सात बजे wifistudy पे हर दिन आके टेस्ट दे सकते हैं जब तक सीएचएसएल खत्म नहीं होता। हर दिन सात बजे, इवन संडे को, मंडे को, हर दिन सात बजे एक टेस्ट का जो क्लास है जरूर होता है। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का? अटेम्प्ट करने का क्वेश्चन था, यूके इसका आंसर था, डिफिकल्टी थी वैसे इस क्वेश्चन में। दूसरा सेट, बच्चे अपना एक बार स्कोर बता दो, सत्रह प्लस कौन है, बीस प्लस कौन है। मैं बस इतना देखना चाहता हूं कि जो मैं जिस तरीके से आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के लिए कह रहा था, कितने बच्चे सत्रह प्लस ला पाए। अच्छा स्कोर है सत्रह प्लस, अच्छा स्कोर है, बुरा नहीं है। सत्रह प्लस हो तो अच्छा स्कोर है, इवन बीस प्लस हो तो, तो बेहतर है, क्योंकि फिर मैं आपको टारगेट अलग दे रहा हूं बाईस का, पच्चीस में से बाईस का टारगेट दे रहा हूं। सत्रह प्लस हो सही जा रहे हो, नहीं हो कोशिश करो सत्रह प्लस आना है आपको, ठीक है, सही जा रहे हो सत्रह प्लस हो तो। चलिए अटेम्प्ट करते हैं, टारगेट ये बाईस पच्चीस में से जो जीतने वाला है, जो टारगेट क्रॉस करने वाला है वो यस लिखे, जो टारगेट क्रॉस करने वाला है वो यस लिखे। जल्दी से एक बारी, जल्दी से एक बार यस लिखिए। ओके दिशा शर्मा गुड, जिसने बीस बाईस तेईस पच्चीस में से पच्चीस भी कर रखे हैं। चलो मैं अटेम्प्ट करवा रहा हूं, अब है बाईस का टारगेट। समझने वाली बात यह है कि पेपर है इजी, मैं आपको पहले बता देता हूं पेपर इजी है, तभी मैंने बाईस बोला है, ठीक है। कुछ क्वेश्चन मैं स्किप करने के लिए कहूंगा, बाईस बोला है तो यानी कि तीन क्वेश्चन स्किप करने वाले हैं, बाकी हर क्वेश्चन अटेम्प्ट करने वाला है। पहला क्वेश्चन आपके सामने, सल्फर किसमें नहीं होता? हंड्रेड परसेंट अटेम्प्ट करें, ये क्वेश्चन आसान है, इसमें कुछ भी नहीं है, साइंस का एक बेसिक क्वेश्चन है। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सल्फर किसमें नहीं होता, जल्दी से बताइए। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर मुस्कान गुप्ता, कोई दिक्कत नहीं है, if you are trying you will reach that score, ठीक है, if you are trying, try ही नहीं कर रहे हो तो कुछ नहीं हो सकता है, ठीक है। आंसर इस क्वेश्चन है क्लोरोपेटाइट, इसका आंसर है। आसान क्वेश्चन था, साइंस आती है तो जरूर कर दोगे। दूसरा क्वेश्चन, इससे आसान कुछ हो सकता है? ये नहीं कर रहे तो आप पेपर से हंड्रेड परसेंट बाहर हो, क्योंकि जो बिल्कुल नालायक बच्चा होगा ना वो इसका आंसर हंड्रेड परसेंट सही करके आने वाला। सी, सिंपल सी बात, ठीक है, हम सिंपल ही बातें करते हैं, समझने वाले समझ जाएं कि आप क्या हैं अगर आप इस क्वेश्चन का जवाब नहीं दे रहे हैं सही।
नालायक तो है, नालायक से भी ज्यादा ऊपर वाले दर्जे पे हैं फिर आप, क्योंकि नालायक भी सही करेगा, ठीक है। चलिए तो आंसर है एरोप्लेन, इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, मिल्खा सिंह, ये भी आता होगा, मूवी भी देखी होगी ना एटलीस्ट मिल्खा सिंह, तब भी आता होगा। 1960 के ओलंपिक में मिल्खा सिंह ने कौन सा फाइनल जो है जिसमें आए थे, चलिए बताइए। इवन मूवी भी देखी हुई तब भी आता होगा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन, <coughs> नालायक बच्चा नहीं, गुरु नालायक के। हेलो डियर सोनू, चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि इस क्वेश्चन का answer fourth in 400 metre final. चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, हंड्रेड ईयर वॉर कौन से दो देशों के बीच में हुई, ठीक है। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। भाई अभी थ्योरी हर कोई पढ़ना, मैंने इतनी मतलब मैं सिंपल सी बात बता रहा हूं, जो मैं आपको थ्योरी करा रहा हूं ना, ये कंटेंट मैं दोबारा कहीं नहीं पढ़ाऊंगा, सिंपल सी बात है। अभी छह दिन में जो मैं ज्योग्राफी पढ़ा दूंगा बेस्ट कंटेंट होगा, वो क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं मिलेंगे। थ्योरी का पूरा बेस है ज्योग्राफी का। आठ बजे होगा, मेरे टेलीग्राम पे लिंक आएगा, हंड्रेड परसेंट जितना बच्चा इधर है सारा बच्चा एक बार पढ़ के देख लो। मैं आपको बता रहा हूं अपना बेस्ट कंटेंट आपको प्रोवाइड कराऊंगा फ्री ऑफ कॉस्ट। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, फ्रांस और इंग्लैंड इसका आंसर है। पांचवा क्वेश्चन, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की स्थापना कब हुई? कोई कहेगा सर ये डिफिकल्ट है, नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, अटेम्प्ट कर सकते हो इस क्वेश्चन को। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की स्थापना, ये 22 प्लस वाले जो बच्चे हैं ना वो इसको सही करने वाले हैं, क्योंकि पढ़ा है कहीं ना कहीं। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। चलिए आज साहिल आपका तो पता है डियर, मैं उन बच्चों को कह रहा हूं जिन बच्चों को मतलब जिनको ना जरूरत है, लेकिन वो उस जरूरत को पूरा नहीं करना चाहते, पेपर वाले दिन रीजन देना चाहते हैं कि पढ़ाया कुछ नहीं यूट्यूब पे, ठीक है। 1163 एडी इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, छठा क्वेश्चन आंसर है क्वींसलैंड और नॉर्थ टेरिटोरियल एरियल सर्विसेज जो है ये किस देश में आती है, बताइए। Is an international airline facility of which of the following country. आसान है, क्वींसलैंड देखते ही लगाओ यार आंसर। ऐसे क्वेश्चन को छोड़ना तो मतलब पाप करना है, ठीक है, घोर अपराध करना है, समझ रहे हो। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन, क्वींसलैंड नॉर्थ टेरिटरी ये दोनों लोकेशन कहाँ की है, बहुत बेसिक, ठीक है, बहुत ज्यादा बेसिक आंसर है ऑस्ट्रेलिया। एक और क्वेश्चन देखिएगा, पता है numismatic is the study of which of the following, कईयों का शौक होता है तो आसान है क्वेश्चन, कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। आंसर क्या है इस question, numismatic is the study of which of the following. Sir आप इतना क्यों बोलते हैं?
अच्छी बात है, आप बोलेंगे नहीं तो कहाँ से कुछ करोगे, ठीक है, बुरा ही नहीं मानोगे तो कैसे मोटिवेट हो जाओगे। चलिए तो आंसर है सिक्कों का जो स्टडी होता है उसे हम कहते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर 2012 का ओलंपिक गेम्स कहाँ पे, इससे आसान कुछ नहीं हो सकता, ठीक है, इससे आसान आपसे आपका नाम ही पूछेगा, ठीक है, क्या पता वो भी ना बता पाए कुछ बच्चे प्रेशर में आके। 2012 का ओलंपिक गेम्स जो है कौन सी जगह पे होता, बड़ा फेमस था, बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध हुआ था 2012 का ओलंपिक्स। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर लंदन इसका आंसर है, ठीक है, लंदन इसका आंसर है। बताइए इस क्वेश्चन का, Florence is associated with the place of which of the following sports. बताइए फ्लोरेंस जो है किस स्पोर्ट्स से एसोसिएटेड, डिफिकल्ट क्वेश्चन है, ठीक है, रिस्की क्वेश्चन है थोड़ा सा। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। डर बैठाना सही होता है, किसी चीज का डर होता है ना, या तो हम उसको ओवरकम करते हैं या तो फिर दिक्कत ही हो जाती है। ओवरकम करने वाले विजेता हैं, सक्सेसफुल हैं, और जो नहीं करते हैं तो उनका कुछ हो नहीं सकता। आप किस कैटेगरी में हो आप अपने आप देखो, हम तो डर बैठाएंगे क्योंकि वो जरूरी है आपके लिए। चलिए आंसर है इस क्वेश्चन का, स्काई इसका आंसर है। डिफिकल्ट था क्वेश्चन, ठीक है, लेकिन प्रैक्टिस करोगे तो अपने आप ये क्वेश्चन भी आएंगे। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, National Institute of Occupation Health, attempt करिए, बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। डियर रीना खान, 8 PM के session में जरूर आना, मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। जैसे अब National Institute of Occupation Health जो है, इस क्वेश्चन का आंसर अहमदाबाद है। आ, कौन सा क्वेश्चन है ये, 10वां क्वेश्चन था ना, अहमदाबाद इसका आंसर है। रिस्की क्वेश्चन था। गैब्रियल डैनियल फ़ारेनहाइट जो है ये कौन थे? बहुत इजी क्वेश्चन, वेरी इजी, बहुत ज्यादा सरल सवाल, अटेम्प्ट करो नहीं तो ये बाहर है गेम से, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको बाहर करेगा। एक एक नंबर मैटर करता है, ठीक है, एक एक नंबर मैटर करता है, आपके सिलेक्शन और रिजेक्शन का कारण बन सकता है एक क्वेश्चन, ठीक है। किसी भी क्वेश्चन को फ्री का मत समझे यहाँ पे, ठीक है, किसी भी क्वेश्चन को या पेपर में सारे सही हैं, जर्मन फिजिक्स, मरकरी थर्मामीटर सब कुछ सही है, बिल्कुल सही है। वैसे ऐसे साइंस के क्वेश्चन ऑल ऑफ the above सही होते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर जी को किस नाम से जाना जाता है, जल्दी से बताइएगा, आसान है क्वेश्चन। अब जैस, जैसे आसान तो है लेकिन जल्दी में ये क्वेश्चन गलत होता है, कैसे आप देख लें ऑप्शन खुद।
सात बजे हर दिन मैं आपके कॉन्फिडेंस को भी बूस्ट करता हूँ, कुछ रियलिटी बताता हूँ एग्जाम की, आप जैसे अटेम्प्ट करते हैं वो सही है कि नहीं वो भी ध्यान रखें आप। सात बजे लेकिन टेस्ट ज़रूर दें और फिर आठ बजे थ्योरी ज़रूर पढ़ें, दो घंटे मेहनत करनी है, ठीक है। गुरुजी और गुरुदेव में फ़र्क नहीं जानते बच्चे, भाई गुरुदेव इसका आंसर है, ठीक है। <coughs> चलिए बताइए, लता मंगेशकर जी का एक रिकॉर्ड है मैक्सिमम नंबर ऑफ वर्ड, बड़ा फेमस नाम रहा लता मंगेशकर जी का, अभी हाल फिलहाल में निधन से संबंधित है तो करंट अफेयर भी रहा तो आपको क्वेश्चन मिल सकता है, ठीक है, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। चलो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर जैसे अब ये है कि इनका maximum number of song recordings का एक पूरा जो है रिकॉर्ड है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। फोर्टीन क्वेश्चन देखिएगा, soil acidity is generally corrected by, देखो सॉइल एसिडिटी अगर हो जाती है तो उसको सही करने के लिए क्या किया जाता है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। आज पेनिनसुलर इंडिया खत्म कराएंगे क्योंकि पेनिनसुलर इंडिया सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर माना जाता है ज्योग्राफी में, प्रायद्वीपीय भारत, सारे प्लेट्यू सब कुछ मैं आपको आज कवर कराऊंगा, जितने भी पठार हैं, तो देखने के लिए तैयार रहना। मैप मैंने कहा था कि मैप ले आना, नहीं भी लाए तब भी चलेगा, आप देखोगे तो आपको तब भी माइंड में रहेगा, इतना मैप से मैं यूज करके कराऊंगा। तो आंसर है इस क्वेश्चन का लाइमिंग, इसका आंसर है, ठीक है, लाइमिंग ही करते हैं, बहुत कॉमन क्वेश्चन था, अटेम्प्ट करने वाला क्वेश्चन था। बताइए Frederick Sanger is a twice recipient of Nobel Prize in which of the following field, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या, कौन कौन सी फील्ड में इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है, है ना। जैसे अब ये है कि कौन कौन सी फील्ड में इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है, कि क्या इनका आंसर केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, बताइए, या फिर दोनों अलग अलग। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, केमिस्ट्री 1958, हरिओम के द्वारा बिल्कुल सही आंसर, 1980 दोनों टाइम केमिस्ट्री में ही, ठीक है, क्वेश्चन आपको मिल सकता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, अच्छा क्वेश्चन था ये, ध्यान रखना। 19वां क्वेश्चन बताइए, तीसरा सेट होगा पूरा 25 में से 25 का target, name the instrument use to measure the relative humidity, ठीक है। अगर आप कभी भी किसी चीज को टारगेट करते हो ना, उसके अंतिम चरण तक जाया करो, तभी फायदा है उसको टारगेट करने का, क्योंकि टारगेट तो मिस हो जाएगा अगर पूरा चलने के बाद, मेहनत करने के बाद छोड़ दिए उसको, समझ रहे हो। तो आपको पूरे तीन सेट करने, तब हैबिट बनेगी एक लेवल इंक्रीज करने के। हाइग्रोमीटर इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बीसवां क्वेश्चन देखिएगा, फर्स्ट विंटर ओलंपिक गेम्स जो है कहाँ पे हुए थे? इजी, डैम इजी क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का।
<coughs> कुछ मुश्किल भी होंगे तब भी मैं डैम इजी ही कहूँगा, ठीक है, क्योंकि अपने लिए तो इजी है, आपके लिए भी होना चाहिए। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? डियर बिल्ली 440, नाम बड़ा प्यारा रखा है आपने, लेकिन लेवल को ना इतना ही रखना पड़ेगा क्योंकि इतने ही लेवल के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। और अगर मैं एसी टाइप क्वेश्चन कराने लग जाऊंगा दिक्कत हो जाएगी और वो ज़रूरी नहीं है आपके लिए, ठीक है। सारा इस हिसाब का क्वेश्चन है कि सीएचएसएल में ऐसा क्वेश्चन आ रहा है, ठीक है। कैमोनिक्स फ्रैंक इस फ्रांस जो है इसका आंसर है, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, ऐसे ही लेवल के क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं पेपर में। बताइए हेडक्वार्टर यूएनओ, ये आसान है क्वेश्चन, ठीक है। देखो करने को ना अपन लोग 25 के 25 क्वेश्चन डिफिकल्ट कर सकते हैं, वो फिर मॉक टेस्ट नहीं होगा, वो मॉक टेस्ट नहीं होगा, वो सच में ही मॉक हो जाएगा, समझ रहे हो, है ना। वो सही नहीं है, फिर वो बेकार है। हम उस लेवल पे चलें कि हम प्रैक्टिस कर रहे हैं 25 क्वेश्चन की, जैसा पेपर आ सकता है। ये आसान है तो आसान है, आएगा क्वेश्चन न्यूयॉर्क का, ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। बताइए रंग स्वामी कप जो है किस स्पोर्ट से संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा। रंग स्वामी कप किस स्पोर्ट से संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर क्या है, हॉकी है और आसान भी था। तेईसवां क्वेश्चन देखिएगा, Filaria is caused by which of the following. Science का इजी सवाल, मैं साइंस जरूर डाल रहा हूँ, एटलीस्ट चार क्वेश्चन या पांच क्वेश्चन साइंस के रखता हूँ मैं हर सेट में, क्योंकि इतना क्वेश्चन आपको साइंस का मिलना है, ठीक है, इतना क्वेश्चन साइंस का मिलना है। मैं आपको, आप आठ बजे की हैबिट बना लो थ्योरी पढ़ने की, मैं आपको अश्योरिटी देता हूँ, मैं इवन साइंस तक आपको छः दिन में कवर कराऊंगा। अगर आप में से सभी बच्चों ने ज्योग्राफी छः दिन लगातार पढ़ लिया, मैं इतना मोटिवेट तो आपको करा ही दूंगा कि आप पूरी थ्योरी आपकी कवर हो एट पी एम पे। लेकिन आप पे डिपेंड करता है, 430 बच्चे इधर देख रहे हैं, कितने बच्चे थ्योरी पढ़ने आते हैं, ठीक है। जो जो बच्चा आएगा वो मुझसे रियलिटी में कनेक्टेड होगा और मैं डेफिनेटली बता रहा हूं, मैं आपको गाइड करूंगा आपके सिलेक्शन तक। आंसर है मॉस्किटो इसका आंसर। चौबीसवां क्वेश्चन देखिएगा, गुवाहाटी हाईकोर्ट का जुडिक्शन किसमें है, जल्दी से बताइएगा। गुवाहाटी हाईकोर्ट का जुडिक्शन ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कल कल क्या आज सुबह ही मैंने इसका एक क्वेश्चन कराया है, ठीक है, आज सुबह ही इसका मैंने एक क्वेश्चन कराया है। तीसरे सेट के लिए तैयार रहना बेटा, बस मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, अपने आप एट पी एम की क्लास मिल जाएगी। Telegram channel Aman sir wifistudy, जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे कनेक्टेड हो। चलिए सभी में नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, असम खुद। पच्चीसवां क्वेश्चन देखिए, बताइएगा। क्वेश्चन देखो ज्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। In which of the following year membership of security council was increase from 11 to 15। 11 की जगह 15 कर दिया गया था सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबरशिप, और कौन से वर्ष में? अटेम्प्ट करने वाले करेंगे इसे अटेम्प्ट, बताइए।
बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन का। आपका एग्जाम ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक एसएससी की तैयारी करने वाला बच्चा या रेलवे की तैयारी करने वाला बच्चा ही आपके एग्जाम में बैठेगा। यूपीएससी करने वाला बच्चा, स्टेट के एग्जाम देने वाला बच्चा आपके एग्जाम में बैठने वाला है। उसकी जीएस स्ट्रॉन्ग हो सकती है, वहां वो आपको कम्पीट कर सकता है, तो आपको उन्हें उधर हराने की कोशिश करनी है पूरी, ठीक है, जितना ज़रूरी हो सके, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? 1965 इसका आंसर है। चलिए हमारे ये 25 क्वेश्चन हो चुके हैं, इसमें दो क्वेश्चन एक्स्ट्रा होते हैं, तीसरे सेट पे आएंगे। एक बार स्कोर बता दो, कोई 20 प्लस और कोई 22 प्लस गया है, कोई 20 प्लस और 22 प्लस गया है, क्योंकि अभी मैं जो नेक्स्ट टारगेट दे रहा हूं that is accurately 25 में से 25। और मैं आपको बता रहा हूं इधर जो बच्चे हैं ना उसमें से 100 बच्चा 25 में से 25 लाने वाला है। आपका कंपटीशन आपके सामने ही है। 25 में से 25 लाने वाले 100 बच्चे हैं यहाँ पे इसी क्लास में, जो थ्योरी पढ़ रहे हैं वो 25 में से 25 लाते हैं, उनको उनकी हैबिट में आ चुका है सब कुछ। चलिए अभी बहुत बच्चे हैं जो 20 से नीचे भी हैं, बहुत बच्चे हैं 20 से ऊपर भी हैं। मैं टारगेट दे रहा हूं 25 में से 25 का। जो बच्चा 25 में से 25 ला रहा होगा, ध्यान रखना वो 8 पीएम की थ्योरी पढ़ रहा है, जो नहीं ला रहा वो 8 पीएम की थ्योरी बिल्कुल नहीं पढ़ रहा है, ठीक है। रीजन है इसका, ठीक है, आपको अपने आप समझ आ जाएगा क्या रीजन है। चलिए या तो क्लास में देख के समझ आएगा। पहले जनरल इलेक्शन कौन से वर्ष में हुए थे, जल्दी से बताएगा। मुनीब, मैंने आपके कहे पे ही लगाई है, आप ही ने कहा था, ठीक है, तभी लगाई है। और अगर आप अब ना पढ़ो तो यार फिर कुछ नहीं कर सकते। पढ़ते हो मुनीब? मैंने लास्ट की 10 क्लास में आपका कमेंट देखा है कि सर थ्योरी पढ़ाओ, सर थ्योरी पढ़ाओ। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का, देखो फर्स्ट जनरल इलेक्शन जो है, पहला क्वेश्चन आसान था, आंसर है 1952, बड़ा ही आसान क्वेश्चन, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, दूसरा question, liquid transmit pressure equally, बिल्कुल सही बात है। एक बात सिंपल सा वाटर ट्यूब जा रही है, उसमें से जो पानी होगा ना उसका प्रेशर हर जगह सेम जाएगा। ये एक बहुत इजी सा लो है। कौन सा लो है बताइए, कौन सा लो है, जल्दी से कमेंट करिएगा। अरे नालायको, इससे आसान क्वेश्चन नहीं हो सकता बिल्कुल, मतलब साइंस पढ़ी ही नहीं हो, साइंस त्याग दी हो, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर है पास्कल लॉ, इसका आंसर है, ठीक है, पास्कल लॉ इसका आंसर। आर्किमिडीज बताने वालों, साइंस पढ़ो नाइन्थ क्लास और टेंथ क्लास की, बाकी नहीं, नाइन्थ और टेंथ की नहीं पढ़ सकते तो थ्योरी वाली क्लास में स्टार्ट कर देंगे, खुद ही हम ही कर देंगे। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, नॉर्मल ह्यूमन बॉडी में टोटल नंबर ऑफ आरबीसीज कितने होते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हालांकि ऑप्शन डिफिकल्ट है, थोड़ा ऑप्शन डिफिकल्ट है।
भाई वर्ल्ड अफेयर का वीडियो देखना स्टार्ट कर दो। बहुत सारे बच्चे करंट अफेयर 10 मिनट का नहीं देखते हैं, कोशिश करिया करो, देखा करो, क्योंकि एटलीस्ट आपकी हैबिट बनी रहे। दस, दस मिनट में करंट अफेयर आपके हो जाते हैं, जो मैं पढ़ाता हूँ वो तो हो जाते हैं, बाकी पता नहीं। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है कि ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन हो गया। आंसर है इस क्वेश्चन का कि 30 ट्रिलियन के आसपास आरबीसी जो टोटल होते हैं। थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है, क्योंकि इसका ऑप्शन टिपिकल है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी जो है ये कहां पर है? पूरे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं इसके 25। आप पे डिपेंड करता है क्या करते हो अपने साथ, ठीक है। मजे में ले रहे हो तब भी सही, ठीक है, सीरियस हो तब भी सही, ठीक है, <coughs> डिपेंड्स ऑन यू ओनली। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर है ओशियनोग्राफी कहाँ पे? पानाजी गोवा में, ठीक है। इसके headquarter national institute of oceanology oceanography जो है इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे? पानाजी गोवा में है। क्वेश्चन अच्छा था, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, पांचवा क्वेश्चन। इंदिरा गांधी जी का असैसिनेशन कब हुआ था? इस ये नहीं कर रहे तो एग्जाम से तो बिल्कुल बाहर हो, मतलब इतने बाहर हो कि एंट्री नहीं हो सकती, समझ रहे हो? इतना इतना आसान क्वेश्चन है, जो पूरे जीवन भर नहीं पढ़ा होगा ना उसे भी पता होगा कि इंदिरा गांधी जी की हत्या कौन से वर्ष में हुई थी। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का आपके ग्रैंडफादर तक बता देंगे, 1984। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, और बच्चे बहुत सारे इसमें भी गलती कर रहे हैं, गजब। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, सिक्स क्वेश्चन बताइए, of the following food which one is the best source of protein. बताइए इसमें से कौन सा बेस्ट सोर्स है प्रोटीन का। मैं जब 25 कहता हूं मैं पर्पसफुली करा रहा हूं टेस्ट। मैंने पहले में बीसी बोला क्योंकि मैंने उसमें 6 क्वेश्चन जो है ऐसे रखे थे डिफिकल्ट थे। दूसरे में 22 ही बोला, 3 क्वेश्चन मैंने ऐसे रखे थे कोई छू नहीं सकता। इसमें कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो छुआ नहीं जा सकता। रियलिटी है 25 में से 25 आएंगे 100 बच्चों के, आप खुद देख लेना, ठीक है, आपको लाने हैं, ठीक है, प्रैक्टिस करो अपने हिसाब से, ठीक है। फिश इसका आंसर डेफिनेटली अगर मैं कहूँ तो प्रोटीन फिश में ही ज़्यादा होगा इनमें से, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए कौन केमाल अतातुर्क जो है ये कौन थे? आप ये क्वेश्चन कोई सोच रहा हो सर बहुत डिफिकल्ट है, मैं कह रहा हूं इससे बच्चा सवाल नहीं है कोई, इससे बच्चा सवाल नहीं है कोई। देखो, ऑब्जर्व करो, आंसर लगाओ। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का?
अच्छा पहले एक बार ना कमेंट बॉक्स पे लिखो कौन कौन छह दिन लगातार सैटरडे से लेके थर्सडे तक ज्योग्राफी की पूरी थ्योरी पढ़ने वाला है। मैं आपको अश्योरिटी देता हूं इससे बाहर ज्योग्राफी नहीं हो सकती, इंडियन ज्योग्राफी बिल्कुल नहीं हो सकती। आठ बजे है आज होगा, टेलीग्राम चैनल पे लिंक आ जाएगा, आज से स्टार्ट कर रहे हैं। एक बार ही कमेंट बॉक्स पे यस लिखना और आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, मैं आपको बता रहा हूं हंड्रेड परसेंट इन्वेस्ट है। जो बच्चा पढ़ने वाला है, जो आज पहली बार भी पढ़ने वाला है ना, वो भी यस लिख दो, मेरे टेलीग्राम चैनल से आपको अपने आप एक्सेस मिल जाएगा, ठीक है। एक बार आज सारे जितने भी बच्चे ना आज पढ़ के देखोगे आपको एटलीस्ट छह दिन तक इंटरेस्ट आएगा उस क्लास को पढ़ने का। मैं आपको बता रहा हूं ज्योग्राफी के नोट्स आपके हाथों हाथ बन जाएंगे, आपको उससे बाहर क्वेश्चन नहीं मिलना। ध्यान रखना, कोई मिस ना करे आठ बजे की थ्योरी छह दिन तक लगातार, ठीक है। फाउंडर ऑफ मॉडर्न टर्की, और ये मैंने इसलिए कहा था ऑब्जर्व करो क्योंकि यहां पे टर्क लिखा हुआ था और टर्की से संबंधित ऑप्शन सिर्फ एक ही दे रखा था, ठीक है, इसलिए मैं कहता हूं ऑब्जर्व करो, आंसर आ जाएगा अपने आप। चलिए सातवां क्वेश्चन के बाद आठवां क्वेश्चन, जर्मनी ने जो एर्मिस्टाइस ट्रिटी जो साइन करी थी वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के समय में, कौन से तारीख में करी थी? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर है रोहित योगी। सही <laughs> जो है ना, मतलब थोड़ा समझो बात को, है ना, पढ़ रहे हो तुम इधर। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? करेगा जो करेगा वही जो है फायदा लेगा, सिंपल सी बात है, ठीक है, है ना। आंसर है ग्यारह नवंबर नाइनटीन एटीन। फॉर्म दस लाख बच्चा भी भरता है ना, सिलेक्शन दो सौ बच्चों का होता है, है ना, ज्यादा से ज्यादा हजार का हो जाएगा अगर बहुत हद मार देंगे, है ना। तो वो वही बच्चा होता है जो उस लेवल पे जो जो चीज काम की है उसको करने की कोशिश करता है, ठीक है, सारे नहीं कर सकते हैं। ओलंपिक एंड वर्ल्ड टूर्नामेंट के हिसाब से बास्केटबॉल कोर्ट का जो डायमेंशन है वो क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर है डियर बिल्ला फोर फोर जीरो, बहुत बेहतर काम कर रहे हो, ठीक है, अच्छी बात है ये तो। अट्ठाईस और पंद्रह जो है ये डायमेंशन है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। How many district are in Tamil Nadu? ठीक है, रीजन बढ़िया दिया यार तुमने, एकदम ऑसम, मानना पड़ेगा।
आज कैसे क्वेश्चन है भाई? अगर आप जैसे अब ये है तमिलनाडु में कितने डिस्ट्रिक्ट हैं, आपको लेटेस्ट में कुछ डिस्ट्रिक्ट नए बने हैं, जम्मू कश्मीर में पूछ लिया जाए आपसे, ठीक है, करना पड़ेगा यार। बत्तीस इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ग्यारहवां क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का answer, radioactive substance can be produced readily in which of the following. इसमें से किसमें रेडियो एक्टिव सब्सटेंस प्रोड्यूस हो सकता है, बताइए आंसर क्या है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर एटॉमिक जो है, एटॉमिक परमाणु ढेर जो है उसमें से जो है मिल सकता है। बताइए एक और क्वेश्चन उसी में से ही होगा, first foreigner to receive the Bharat Ratna. बताइए बारहवां क्वेश्चन आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? एफर्ट्स, एफर्ट्स लगाएं थोड़ा से, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? खान अब्दुल गफार खान। तेरहवां क्वेश्चन देखिएगा, बताइए आंसर। लॉगरिथम टेबल जो है किसके द्वारा, बहुत इजी वेरी इंपॉर्टेंट, ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं कि किसने क्या इन्वेंट किया। लॉगरिथम टेबल कुछ नया है, यूनिक है, कईयों को नहीं भी आता होगा। बताइए लॉगरिथम टेबल किसने इन्वेंट किया? ये ऐसा क्वेश्चन है पेपर का जो बहुत सारे बच्चे छोड़ते हैं, इस टाइप का क्वेश्चन। बताइए आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर है जॉन नाइपर। एक और क्वेश्चन देखिए, फोर्टीन क्वेश्चन, ये सारे कप कौन सी गेम से संबंधित है? और स्पीड भी बढ़ाओ अपनी, स्पीड नहीं बढ़ा रहे हैं बहुत बच्चे। इस, इस कमेंट बॉक्स पे स्टार्टिंग के जो दस आंसर है ना, वो बच्चा स्पीड में है, अच्छा स्पीड है उसका, ठीक है, और स्पीड बढ़ानी है आपको। चलिए आंसर है वॉलीबॉल, इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, मॉडर्न फुटबॉल जो है ये कहाँ पे इवॉल्व हुआ, बताइए मॉडर्न फुटबॉल कहाँ पे इवॉल्व हुआ? मेरी क्लास का लिंक टेलीग्राम पे आ जाएगा, गैप बिल्कुल नहीं दूंगा क्योंकि एटलीस्ट दो घंटे लगातार पढ़ने की क्षमता तो सभी के अंदर होगी, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इंग्लैंड इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये फिफ्टीन क्वेश्चन गया। Sixteen, national botanical research institute कहाँ पे लोकेटेड है, जल्दी से बताइएगा। नेशनल बोटेनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। सिक्सटीन क्वेश्चन का आंसर क्या है? आपको पार्ट टू के नाम से लिंक मिल जाएगा, ठीक है, ज्योग्राफी पार्ट टू के नाम से लिंक मिल जाएगा। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है लखनऊ, उत्तर प्रदेश। अभी दस मिनट में ही आपकी क्लास स्टार्ट होगी। चलिए सत्रहवां क्वेश्चन, इंडिया का लार्जेस्ट डिपॉजिट पूरी दुनिया, India has the largest deposit of what in the world, पूरी दुनिया में किस चीज का डिपॉजिट सबसे ज्यादा इंडिया में, बताइए।
ये क्लास मैं सात बजे डेली कराता हूँ। मेरा पर्पस ये है कि मैं आपको Live Test के थ्रू इतना प्रैक्टिस करा दूं कि आपके लिए क्वेश्चन 20 प्लस निकालना आसान हो जाए, ठीक है। बस सीखना जरूरी है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का माइका अठारहवां क्वेश्चन। राकेश शर्मा जी जो है भारत से पहले कॉस्मोनॉट थे जो स्पेस में गए, और वो इन टोटल अगर वर्ल्ड में देखा जाए तो कौन से नंबर पे गए थे? बताइए। अच्छा क्वेश्चन है। राकेश शर्मा जी स्क्वाड्रन लीडर। समय नहीं है, समय नहीं है, बिल्कुल नहीं है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से answer. Answer one thirty nine, nineteen question, INS Vindhyatri जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? छोड़ने वाला क्वेश्चन है, खैर ये कुछ ज़्यादा ही डिफिकल्ट हो जाएगा ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। लेकिन लेटेस्ट के जो आईएनएस है वो कहाँ पे जो है कमीशन किए गए, ये क्वेश्चन आपको मिलते हैं। हालांकि ये क्वेश्चन नहीं आएगा क्योंकि ये पुराना हो गया होगा प्रीवियस ईयर के हिसाब से, तो आप छोड़ोगे तब भी चलेगा। बताइए, ये मैंने करा दिया। विंटर ओलंपिक गेम्स जो है 2014 में कहाँ पे हुए थे, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? 458 बच्चे देख रहे हैं, लेकिन डिपेंड्स कि इनमें से कितने बच्चे फिल्टर होते हैं और उस लेवल तक जाते हैं जिस लेवल पे सिलेक्शन ज़रूरी है, ठीक है, डिपेंड्स, ठीक है। चलिए आंसर क्या है, क्योंकि जो है ना मंजिल की शुरुआत बहुत करते हैं, ठीक है, पहुंचते बहुत कम है, वही चीज है, ठीक है। ये आंसर रशिया है इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए हिमालय माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, जल्दी से बताइएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है हिमालय माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, जल्दी से। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है दार्जिलिंग, इसका आंसर है दार्जिलिंग, इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इंडिया का फर्स्ट सैटेलाइट का नाम क्या है? इजी, डैम इजी क्वेश्चन। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए जैसे ये क्वेश्चन है कि इंडिया का फर्स्ट सैटेलाइट आर्यभट्ट, कुछ ज़्यादा ही आसान क्वेश्चन हो गया, ठीक है। चलिए ये क्वेश्चन गया तेईसवां क्वेश्चन, डाइंस जो है एक, how many dynes are in one gram of weight, बताइए ये इजी क्वेश्चन कुछ नहीं है इसमें, कराया वो क्वेश्चन है साइंस का बहुत बेसिक क्वेश्चन, ठीक है भाई। अब सिर्फ पाँच दस मिनट बचे हैं क्लास स्टार्ट होने में थ्योरी की, ठीक है।
बस ये क्वेश्चन खत्म करने हैं, 25 पूरे करने हैं, क्योंकि एटलीस्ट जब हम एक चीज पूरी करते हैं तभी दूसरी चीज करने का मन भी करता है, ठीक है। तो हम ये पूरा कवर करें पहले 25 क्वेश्चन। आंसर इस क्वेश्चन का 981 आसान था। लव, आर्ट ऑफ लव को डिपिक्ट करने वाले इसमें से कौन से जो है फेमस स्कल्पचर्स हैं, बताइए। इजी है क्वेश्चन, कुछ भी नहीं है, समय नहीं दूंगा, सीधा आपको लिंक मैं प्रोवाइड करा दे रहा हूं अभी, क्योंकि आप बस उस लिंक से डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, पीडीएफ मैं हर चीज़ की प्रोवाइड कराऊंगा अभी आपका, मतलब जो जो भी सेशन हुआ है सुबह में, ठीक है, पीडीएफ मैं प्रोवाइड कराऊंगा। मैंने लिंक डाल दिया है नेक्स्ट क्लास का, थ्योरी का लिंक डाल दिया है, क्लास नहीं बहुत जरूरी है, थ्योरी है। चलिए 25वां क्वेश्चन बताइए फाइनल, और इसके बाद टेलीग्राम चैनल से डायरेक्ट लिंक, क्लास एंड नहीं हुई है उन बच्चों के लिए जिसने सिलेक्शन लेना है, और जिन्होंने नहीं सिलेक्शन लेना उनके लिए एंड he समझो, ठीक है। सर एडमंड हिलरी जो है कौन से वर्ष में माउंट एवरेस्ट के समिट पे पहुंचे थे? आंसर क्या है? फाइनल क्वेश्चन इसका, और थ्योरी स्टार्ट कर रहे हैं हम, ठीक है। 8 बजे क्लास स्टार्ट हो जाएगी थ्योरी की, कोशिश करूंगा उससे 1-2 मिनट पहले ही स्टार्ट करा दूं, ठीक है। समय पे पहुंच जाओ, टेलीग्राम से लिंक ले लेना। आंसर इस क्वेश्चन का 1953। 25 क्वेश्चन, स्कोर की कोई जरूरत नहीं है अभी कि आपका क्या स्कोर है। फाइनल स्कोर आपने कोशिश करी है तो आपका फाइनल स्कोर जैसा भी होगा बेटर होगा कल से, ठीक है। रोज 7 बजे आओगे तो आपका स्कोर दिन ब दिन बेटर होगा। बस इतना ध्यान रखना कि इस टेलीग्राम को ज्वाइन करके इसमें 8 बजे की क्लास मिस ना करें। वही बच्चा 25 में से 25, 100 बच्चा यहाँ पे 25 में से 25 लाया होगा, वही बच्चा जो थ्योरी पढ़ रहा है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, हार्डली 5 मिनट में क्लास स्टार्ट हो रही है थ्योरी की। ज्योग्राफी स्टार्ट कर रहे हैं, 6 दिन की ज्योग्राफी का पूरा बैच है, फ्री ऑफ कॉस्ट। टेलीग्राम पे आपको लिंक इसका मिल जाएगा, सर्च कर लो और सर्च करके ज्वाइन वही करना जिसमें सबसे बच्चे, सबसे ज़्यादा बच्चे कनेक्टेड है, सो that आप मुझसे रियलिटी में कनेक्ट हो सके। सर्च करें अमन सर wifistudy और मुझसे कनेक्ट करें। स्टार्ट करते हैं आपकी 5 मिनट बाद थ्योरी की क्लास, हर बच्चा जुड़े, ठीक है। चलिए बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks a lot for watching. कल भी ये क्लास 7 बजे होगी, उसके बाद थ्योरी का सेशन होगा। 6 दिन ये पेपर, 6 दिन थ्योरी की क्लास, 2 घंटे मेहनत करनी है, जो कर लेगा उसका भला है, ठीक है। चलिए thanks a lot for watching, मिलते हैं आप सभी से 5 मिनट में नेक्स्ट क्लास में।